को देख सकते हैं मेरे दाहीन दिप्रफ कोगर लिखा UA लाग और जूम दिखाईए आप देख सक्ते हैं जश्ट् अप्रहनी तरफ कोगर कापी खतरनाक माना जाताहा है जेरिला सांप माना जाताहा है अब कrios आप में अभी वो कहीं ना कहीं अंदर है कहां पे पत्थर में है देखिए उनकी जैसे दिन चर्या है जिस महाँ को फालो करते हैं पत्थर है कहीं तेर रखे गए हैं कहीं दराज नहीं वो उसमें आप देख सकते हैं भारती अजगर इसके कशाव बड़े तेज होती हैं अगर यह किसी अगर आप यहां आए तो आपके गाड़ी के विशुविदा है पैसे पेपर के भूम सकते हैं पैदल भूमंगे ठक्नों वाले हैं भामन यह भी बड़ी जहरीली और यह नीचे आप देखिए दर लग़ा है कोई चूर आए तो लग़ा जैसे मुझे यह देखिए किनारे इसे जूम करके लिए यह भामन मैं आपको बता यह आज इसका लोकार पर है और यह आम जमों के लिए खोल दिया जाएगा यहां कोई बोड नहीं नगा है साइद यहां पर अभी कुछ नहीं आया है कुछ नहीं आया है यह तमाम कृष नहीं हो कि चिपा हुआ है कुछ लोग है बात करेंगे अंकल कैसा लिए तक अघन कर लिए को प्रजाति और तो वह Zelda है और अीज़ाध के लिए हमों में को अपको そうだ दिखा लेकिन हमें कहीं दिखा नहीं ज़त्फन कर देखा नहीं भट्र obras और वह मुझे सच्छ़ सरा इसका मतलब है कि यह अभी इसमें को यह सांप का बाड़ा था सामदार आप सकते हैं कल से जो भी किए झायेंगे खास करके लेटें भी भड़ा के इलाके में आने के लिए सरकार की एक जोजना है बहुत आप मैंने आगे दिखाते हुए चलूगा आप देख सकते हैं मेरे जश्ट सामने ये तेदुआ सोया हुआ है इसे आपको जूम करके लिए जश्ट मेरे दाहिने तरफ आप देख सकते हैं ये देख सकते हैं बाडा इसके लिए काफी अनुकूल है और आप देख सकते हैं कि वो अभी सोया हुआ है हम आपको दिखाने की आगे कोशिज करेंगे हम सोच रहे थे कि आपको बगवर से दिखाए लेकिन बगवर कोड़ में दिखा मैं आपको बताने की कोशिज कर रहा हूं तेदुवा के बारे में तेदुवा को सिरी देवेंद्र परताफ सिंग द्वारा अंगिकृत किया गया है आप मेरे सामने रही सलेंगे दर्ट में कुछ जानकारी दी गई है त्यन्द्वा की लंबाई जानेर होता है वह आप ॉन्फोल मादा 5-6 qs उसके जो वजन होते हैं वो भॉर कि पूर के जो वजन होते हैं वो कहीं न कहीं आप देख सकते हूं यह किनारे इसकी विशेश्दा रिहा । नहीं है और कहीं ना कहीं यह उत्तर पर्देश का सबसे बड़ा चिडिया घर है अब ऐसे मैं कहूंगा कि आप इधर से आए अब हम क्लोज करते यह निकलेंगे यह काफी बड़ा है और जस्ट मैं आपको बताता भी रहा हूं यहां गाड़ी की भी सुधा है तमाम वह सुधा झाल